अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? वेलकम हो आप सबको। आज का हमारा टॉपिक है Muscles के बारे में। Muscles को उर्दू में पट्ठे कहते हैं। एक्चुअली जो Muscles होते हैं वो हमारे tissues होते हैं जो हमें सपोर्ट करते हैं कॉन्ट्रैक्टिंग में, मूवमेंट में।
इसीलिए जो Muscles होते हैं वो बहुत मेन ऑर्गन रखते हैं हमारी body का। अब इधर थ्री types_of_muscles होते हैं, कार्डियक है, स्मूथ है और स्केलेटल है। हमारी body में 600 से ज़्यादा Muscles पाए जाते हैं ताकि हम मूव कर सकें अपनी body को। अब बात करते हैं फंक्शंस की Muscles की, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Perform two type of movement, एक होती है वॉलंटरी और एक होती है इनवॉलंटरी मूवमेंट। वॉलंटरी मूवमेंट जो होती है वो कंट्रोल करती है हमारी body को, हमारे Muscles को। इसी तरह इनवॉलंटरी जो होती है इन्वॉल्यूशंस ऑफ जो भी हमारे Muscles की मूवमेंट होती है वो हमें मैसेज देती है हमारे ब्रेन से body तक। ये जो Muscles भी होते हैं ये छोटे-छोटे स्मॉल फाइबर से बने होते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं स्ट्रेचिंग और प्रेसिंग के लिहाज से, क्योंकि अगर इनमें कोई बैक आ गया, जैसे muscle स्पाम हो गया, muscle मूवमेंट में कोई इशू निकल आया। बात कर लेते हैं types_of_muscles की। स्केलेटल, कार्डियक और Smooth Muscles के बारे में हमें पता तो है, लेकिन इनका फंक्शन क्या है वो भी देख लेते हैं। जैसे कि स्केलेटल का नाम है वैसे ही इसका फंक्शन भी है। ये वर्क करता है बोन्स के साथ टेंडेंसी में, लेगामेंट्स के लिए। जितने भी हमारे बोन्स का इशू होता है मूवमेंट के लिहाज से वो स्केलेटल हमारा परफॉर्म करता है। Cardiac Muscles की बात करें तो जिस तरह कार्डियक नाम है, हार्ट के लिहाज से बात की जा रही है, तो इसमें हमारी body का इसका कोई किरदार नहीं है, सिर्फ इसका किरदार जो है वो हार्ट पे है। ये middle layer of our heart में है। It does not exist anywhere in your body except only in your heart. The last but not the least, smooth muscle जो होते हैं वो एक इनवॉलंटरी Muscles हैं। ये बहुत एसेंशियल जॉब करते हैं हमारी body में, मूविंग करना, हमारे वेस्ट प्रोडक्ट्स को इंटेस्टाइन में, लंग्स को हेल्प आउट करते हैं एक्सपेंड करने में ब्रीथिंग के लिए। These three types_of_muscles are very essential in our body. कुछ muscle कंडीशन भी होती हैं, कुछ डिसऑर्डर्स भी हो सकती हैं हमारी body में। Injury of the muscle, pull muscle, spasms of the muscles. आज हमारा Muscles का टॉपिक यहाँ एंड होता है। अब हम जाते हैं tissues के बारे में। What are the tissues? Tissues को उर्दू में भी tissue कहते हैं, लेकिन ये एक छोटा सा कागज़ होता है, रेशमी कागज़ हम कहते हैं। ये एक ग्रुप ऑफ लेयर होती है cells की जो वर्क परफॉर्म करते हैं एक साथ हमारी बॉडी में एज अ फंक्शन के तौर पे। ये वो वाले टिश्यूज़ नहीं है जैसे नैपकिन्स हो गई, हैंडकरचीव्स हो गया, हमारी बॉडी में भी टिश्यूज़ होते हैं। अब हमारी बॉडी में फोर टाइप ऑफ tissue होते हैं, connective, epithelial, muscle and the nervous. Connective tissue जो होता है वो सपोर्ट करता है बोन्स को, ब्लड को और लिम्फेटिक इश्यूज़ को। एपिथेलियल tissue जो होता है वो स्किन के लिहाज से वर्क करता है और वेरियस पैसेज में वर्क करता है। मस्कुलर tissue जो होता है वो इनवॉलेंट्री और वॉलेंट्री ऑफ दी Muscles का होता है। और लास्ट जो होता है नर्व tissue, वो हमारे नर्व्स का मैसेज न्यूरॉन वगैरह के लिहाज से वर्कआउट करता है। यहाँ तक हमारा तमाम टॉपिक कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो हमारा cells का होगा और ये लास्ट टॉपिक होगा ह्यूमन बॉडी के लिहाज से। तो ओवरव्यू इंशाल्लाह इसका हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टू बी कंटिन्यू रहेगा। अल्लाह हाफिज़।